फाइरिंग करते ही 260 मीटर पर सेकंड की स्पीड से ये बुलेट extremely high temperatures पर बंदूग से बाहर निकली अगर मैं बुलेट प्रूफ जैकेट की outer covering को हटा दूँ तो इसके अंदर हैं ये 4 layers सबसे पहली है ceramic layer, फिर aramid fiber layer, फिर vertex layer और लास्ट में ये polyethylene layer सबसे पहले bullet इस ceramic layer की ceramic disc से टकराएगी, जिससे bullet की speed कम हो जाएगी प्लस bullet का ये streamline shape कुछ इस तरह से deform हो जाएगा deform होने के बाद bullet इस aramid fiber layer से टकराएगी, ये steel से भी ज़्यादा मजबूत एक tightly weaved fiber है bullet के contact में आने से ये इस तरीके से पीछे की और stretch हो जाएगा और इस bullet की kinetic energy को absorb करके पूरे surface पर distribute कर देगा, इसको चीरते हुए bullet vertex layer से टकराएगी, vertex layer और कुछ नहीं बस इस aramid fiber layer का ही upgraded version है जो की और ज़्यादा tightly weaved रहता है, आगे भड़ते हुए ये high temperature bullet जब इस tight chemical bonds वाली polyethylene layer के contact में आएगी तो इस polyethylene का contacted part पिखल जाएगा और इस bullet को ऐसे जकर लेगा 3D animation की मदद से topics को समझना कितना आसान है न, तो इंतिजार किस बात का है, जल्दी से subscribe बटन को दबाओ